प्यारे बच्चों, आप सबों का विजय सीरीज के आठवें एपिसोड में स्वागत है। आज 8 फरवरी 2023 है और इससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण Current Affairs बन सकते हैं उसको इस सेशन में कवर किया गया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल EduSandhan Test Series से प्राप्त कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। इस वीडियो सेशन को आप लोग अच्छे से देखिए, क्योंकि जो भी प्रश्न लिए गए हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण है और उससे संबंधित जो भी पॉइंट्स बन सकते हैं उनको भी इसमें शामिल किया गया है। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन ऑफ द डे भी दिया गया है, जिसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर साझा करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप जरूर लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आज के लिए पहला प्रश्न है, हाल ही में स्मार्ट कार्यक्रम की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा की गई है? ऑप्शन दिए गए हैं गृह मंत्रालय, आयुष मंत्रालय, खेल मंत्रालय और ऑप्शन चार है सांस्कृतिक मंत्रालय। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयुष मंत्रालय। स्मार्ट योजना है क्या, कार्यक्रम में है क्या? तो स्मार्ट होता है scope for mainstreaming Ayurveda research in teaching, मतलब कि आयुर्वेद कॉलेजों और अस्पतालों के माध्यम से प्राथमिकता वाले स्वास्थ्य अनुसंधानों के क्षेत्र में वैज्ञानिक अनुसंधान को बढ़ावा देना इसका प्रमुख उद्देश्य है। बात करते हैं हम केंद्रीय आयुष मंत्री की, तो केंद्रीय आयुष मंत्री अभी है सर्बानंद सोनोवाल है। साथ ही साथ आपको बताते चले गृह मंत्रालय के बारे में, तो गृह मंत्रालय जो है यह अमित शाह के पास में है। वहीं बात करते हैं हम खेल मंत्रालय का, तो खेल मंत्रालय है अनुराग ठाकुर के पास है। और आपको ये भी बताते चले सांस्कृतिक मंत्रालय जो आप याद रखेंगे ये किशन रेड्डी के पास है। ठीक है, बाकी दोनों तो याद होगा, लेकिन ये जो है नया है, इसको याद रखिएगा। तो सांस्कृतिक मंत्रालय जो है जी किशन रेड्डी के पास में है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने 2023 के लिए खेलो इंडिया विंटर गेम्स का शुभंकर, थीम सॉन्ग और जर्सी लॉन्च किया है? खेलो इंडिया विंटर्स गेम्स जो 2023 में होने वाला है, यह कहाँ पे होने वाला है? जम्मू कश्मीर में होने वाला है। तो इसके लिए शुभंकर और थीम सॉन्ग किसने जारी किया? ऑप्शन दिए गए हैं मनोज ठाकुर, मनोज सिन्हा, अनुराग ठाकुर, नरेंद्र मोदी और ऑप्शन ए और बी दोनों। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए और बी दोनों। ए मनोज सिन्हा और अनुराग ठाकुर दोनों मिलकर इनका लॉन्च किया है। यह जो है तीसरा संस्करण है। इसके पहले जो दो संस्करण हुए हैं इनके दोनों के विजेता जम्मू कश्मीर ही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश में 7.8 तीव्रता के भूकंप ने भीषण तबाही मचाई है? ऑप्शन दिए गए हैं जापान, तुर्की, सीरिया और ऑप्शन बी और सी दोनों। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों। तुर्की जिसका पुराना नाम तुर्की है और सीरिया, इन दोनों देश में जो है हाल ही में आया हुआ है भूकंप 7.8 तीव्रता के जो है दो तीन झटके लगे हैं, जिसके बाद वहां जो है पूरे तबाही मचा के रखा हुआ है। लगभग 5000 लोग जो है अभी तक मर चुके हैं और बहुत सारे लोग जो है मलबे में दबे हुए हैं। यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक भूकंप का केंद्र गाजियांटेप के लगभग 33 किलोमीटर और नूरदंगी शहर से लगभग 26 किलोमीटर दूर था। यह 18 किलोमीटर की गहराई पर केंद्रित था। बात करते हैं हम तुर्की की राष्ट्रपति का, तो तुर्की का राष्ट्रपति है अभी रजब तैयब एर्दोगान। भारत और अन्य देशों से बहुत सारे ह्यूमन ह्यूमैनिटरी जो है जो ऐड होते हैं उनको वहाँ भेजा जा रहा है तुर्की और सीरिया में, ताकि वहाँ पे जो है जो फंसे हुए उन लोगों को बचाया जा सके। भारत की तरफ से एनडीआरएफ की टीम ऑलरेडी जा चुकी है और इसके अलावा चेक गणराज्य की भी टीम वहाँ पहुँच रही है। तो इसके बहुत सारे देश जो है कैंपेन में जुट गए हैं ताकि यहाँ के लोगों को सेफली जो है रेस्क्यू किया जा सके। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 जीता है? ऑप्शन दिए गए हैं बीएसएफ, रेलवे, आईटीबीपी और लद्दाख का, ठीक है, स्काउट है, लद्दाख स्काउट्स। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, ITBP. ITBP ने हाल ही में यह खिताब जो है लद्दाख स्काउट को हरा, स्काउट्स को हराकर जीता है। यह बारहवां संस्करण था और इसका आयोजन लेह लद्दाख में किया गया है। वहीं बात करते हैं आईटीबीपी की, तो आईटीबीपी ने लगातार तीसरी बार यह चैंपियनशिप जीती है। इसका आयोजन ice hockey association of India द्वारा कराया जाता है ताकि और आईटीबीपी की स्थापना उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली है और वर्तमान में महानिदेशक है अनीश दयाल सिंह। अगला प्रश्न है, हाल ही में फरवरी 2023 के दौरान भारत के प्रधानमंत्री द्वारा अपने तिहत्तरवें मन की बात कार्यक्रम में बताया गया कि पेटेंट कराने में भारत की वर्ल्ड रैंकिंग कौन सी है। जो वर्ल्ड रैंकिंग होती है पेटेंट में भारत की कौन सी है पूछा गया ऑप्शन पांचवी, सातवीं, तीसरी और आठवीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सातवीं। पेटेंट क्या होता है? तो पेटेंट एक कानूनी अधिकार होता है जो किसी व्यक्ति या संस्था को किसी विशेष उत्पाद, डिजाइन, प्रक्रिया या सेवा के ऊपर एकाधिकार देता है। अगर आपने कोई कंपनी स्टार्ट की है और आप जो है किसी क्षेत्र में माहिर हो गए, सपोज that कि आपने कोई जो है जुगाड़ से जो है कोई टेक्नोलॉजी बनाई है और यह टेक्नोलॉजी आपका तब तक ले वैध नहीं माना जाएगा, इसके ऊपर आपका अधिकार तब तक नहीं होगा जब तक कि आप पेटेंट इसको नहीं कराते हैं। इसे रजिस्टर्ड कराने के बाद में ही आपका यह जो आविष्कार होगा यह आपके एकाधिकार में आएगा। तो वैसे देखा जाए तो भारत का रैंकिंग कितना है, सातवां है, यानी कि सातवां रैंक है पूरे वर्ल्ड में पेटेंट कराने में। सबसे ज्यादा पेटेंट जो है में देखा जाए तो सातवां रैंक भारत का है। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ में आयोजित छठे शंघाई सहयोग संगठन साई लीडर्स मीट की मेजबानी किसने किया? ऑप्शन दिए गए। अब आपको बताते चले साई होता क्या है, तो साई होता है सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूट होता है, ठीक है, सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूट। और बात करते हैं भारत का सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन कौन है, तो भारत की सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन है सीएजी, यानी controller and auditor general of India, जिसकी व्याख्या जो है भारतीय संविधान में 148 से लेकर एक सौ इक्यावन अनुच्छेद के बीच में मिलती है।
तो इनकी मेजबानी किसने किया? ऑप्शन दिए गए हैं नरेंद्र मोदी, योगी आदित्यनाथ, गिरीश चंद्र मुर्मू और अमित शाह। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Girish Chandra Murmu. अभी ये भारत के वर्तमान में सीएजी है। इसमें क्या हुआ था, क्या हो रहा है कि जो साई संगठन है, साई जो है लीडर्स है, यानी संघाई सहयोग संगठन के जितने भी कंट्री है, जैसे संघाई सहयोग यानी एससीओ में जो होता है, एस सी संघाई जो है कॉर्पोरेशन जो है ऑर्गेनाइजेशन में टोटल मेंबर कितने हैं, एट कंट्री है, एट मेंबर है। एट मेंबर में कौन कौन है आपको देखे चलिए, कजाकिस्तान है, ठीक है, कजाकिस्तान है, इसके अलावे किर्गिस्तान है, किस्तान, फिर देखते हैं ताजाकिस्तान है, जितने भी किस्तान है सबको डाल दीजिए, ताजाकिस्तान, फिर उज्बेकिस्तान को भी डाल दीजिए, उज्बेकिस्तान, और हमारा पड़ोसी जो है पाकिस्तान को भी डालिए, पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान इसमें 2007 में शामिल हुआ था, तो पाकिस्तान हो गया, फिर रशिया है और चाइना है और इसके अलावा इंडिया है। ये टोटल कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी टोटल एट कंट्री जो है एससीओ यानी संघाई सहयोग संगठन के सदस्य देश है। तो इन देशों के जितने भी जो है साई इंस्टीट्यूशन है, यानी सीएजी के जैसे ही जो है वहाँ के जो ऑडिट इंस्टीट्यूशन है उसके लीडर्स यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे थे, जिसका आयोजन कहाँ पे किया गया था, लखनऊ में किया गया था। तो उनका मेजबानी किया गया है गिरीश चंद्र मुर्मू द्वारा, जो कि भारत के भी सीएजी है। बात करते हैं इसका थीम का, तो इस सम्मेलन का थीम था integrating emerging technologies in the audit. क्या है ऑडिट में जो है जैसे जैसे जो है टेक्नोलॉजी का विस्तार हो रहा है वैसे वैसे ऑडिट का फील्ड भी जो है क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। तो इसी परिवर्तन के लिए जो है यहाँ पे ये जो है मेजबानी किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में डोप टेस्ट में फेल होने के कारण किस भारतीय एथलीट को एक इक्कीस महीनों का बैन लगाया गया? ऑप्शन दिया गया है दीपा कर्माकर, साक्षी मलिक, मैरी कॉम और पीवी सिद्धू। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Deepa Karmakar. Deepa Karmakar जो है एक भारतीय जिम्नास्टिक्स है, जिम्नास्टिक्स होती है जो कि मूलतः जो है पांडुरंगा जो बॉल्ट होता है ना, उनसे ये संबंधित जो जिम्नास्ट है। इन्होंने हाइजेमाइन नामक जो है दवा का सेवन किया था, जिसे वाडा ने, वाडा क्या होता है, विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी होती है, वाडा ने जिसे 2017 में प्रबंधित कर दिया हुआ था। तो इस दवा के सेवन के कारण जो है दीपा कर्माकर को बैन किया गया था और इनका निलंबन जो है 10 जुलाई 2023 को समाप्त हो रहा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने सात सॉरी चार फरवरी को अपना पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया? ऑप्शन दिया गया है नेपाल, श्रीलंका, भूटान और मालदीव। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Sri Lanka. Sri Lanka जो है चार फरवरी 2023 को अपना पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया है और इसका थीम था नमो नमो मठ स्टेप टुवर्ड्स सेंचुरी। इसकी राजधानी की बात करते हैं श्रीलंका की, तो वो है श्री जयवर्धनापुरा कोटी। और वहीं बात करते हैं इनके प्रधानमंत्री का, तो प्रधानमंत्री है दिनेश गुणावर्धना।
अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया के किस क्रिकेटर ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? ऑप्शन दिया गया है David Warner, Warner, Aaron Finch, Mitchell Starc और जोश हेजलवुड। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Aaron Finch. Aaron Finch अब अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कह चुके हैं। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलियाई टीम की, तो अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई टीम जो है भारतीय दौरा पे है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो है इसमें बॉर्डर जो है भारतीय के हो गए, बॉर्डर गावस्कर सॉरी बॉर्डर जो है वहाँ के ऑस्ट्रेलिया के हो गए, गावस्कर जो है इंडिया के हो गए। तो इन दोनों के नाम पे जो है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का आयोजन किया जाता है। इसका पिछला जो संस्करण हुआ था उसने भारत ने जो है ऑस्ट्रेलिया में जाकर ऑस्ट्रेलिया को हराया था। तो इस बार ऑस्ट्रेलिया भारत आई हुई है। आपको ये भी बताते चले, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो है क्रिकेट के किस इवेंट में होता है? टी ट्वेंटी में होता है कि फिफ्टी फिफ्टी वर्ल्ड में होता है या इसे जो है टेस्ट के फॉर्मेट में खेला जाता है? तो आपको बताते चले यह टेस्ट का फॉर्मेट है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो है क्रिकेट के किस प्रारूप से है? तो क्रिकेट के सबसे बड़े प्रारूप जो है टी टेस्ट होते हैं ना, उनसे ये संबंधित है। अगला प्रश्न है, फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा स्टार्ट किया गया है? ऑप्शन दिया गया है केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु और गोवा। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C, Tamil Nadu. Tamil Nadu में इसकी शुरुआत की गई है फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी। बात करते हैं तमिलनाडु की गवर्नर का, तो यहाँ के गवर्नर है आर एन रवि है, ठीक है। और वहीं बात करते हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर का, तो चीफ मिनिस्टर है स्टालिन। तो अब आ गया क्वेश्चन ऑफ द डे. आज के लिए प्रश्न है, वर्ष 2027 के फुटबॉल एशियाई कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इसका क्या सही उत्तर होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिए। और आपको वीडियो सेशन कैसा लग रहा है आप हमें जरूर बताइए। साथ ही साथ अगर अच्छा लग रहा हो वीडियो सेशन तो आप हमारे चैनल को जरूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को रेकमेंड कीजिए। साथ ही साथ अगर आप बिहार दरोगा की तैयारी करते हैं तो उसके लिए पिस्टल सीरीज स्टार्ट हो चुका है, जिसकी फ्री सेट आपको यहीं पे फ्री ऑफ कॉस्ट जो है एकदम लेटेस्ट प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसका ऑलरेडी तीन सेट हो चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आपका इस तीनों सेट का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। अगला जो दरोगा का टेस्ट होगा वो जो है फिर से संडे को होने वाला है, आप लोग रेडी रहिए, एकदम लेटेस्ट सेट है, ठीक है। इसमें कहीं से भी कोई क्वेश्चन का डुप्लीकेशन नहीं है, रिपीटेशन नहीं है, एकदम नया सेट है और एकदम परीक्षा वाला माहौल की फीलिंग जो है इस सेट के दौरान आपको मिलेगी, इसकी पूरी गारंटी है। और दरोगा जो है हम आपको बनाएंगे, इसके लिए निश्चिंत रहिए।